एक्सचेंजेस में कुछ ऐसी सेटिंग मैं आपको बताऊंगा जिसकी मदद से आपको अगर 200 डॉलर तक के डॉग्स कॉइन का एयर ड्रॉप मिलेगा तो उसे आप 2000 डॉलर तक का बना सकते हैं, यानी कि अपने एयर ड्रॉप के रिवॉर्ड को आप 10x तक बढ़ा सकते हैं। बाइनेंस के लॉन्च पूल में भी डॉग्स चल रहा है, बहुत सारे लोग डॉग्स को एक्स्ट्रा यहाँ पर अर्न कर रहे हैं, लेकिन अपने एक्सपीरियंस से मैं आपको बताने वाला हूं किस तरीके से आप अपने टोकन्स को यहाँ पर 5x से 10x तक बढ़ा सकते हैं और अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। और ये हवा में बातें नहीं होंगी, सारे फैक्ट और फिगर के साथ बताऊंगा। पेन और पेपर लेकर के बैठिएगा, जो चीजें बताऊंगा उन्हें आपको नोट करते हुए चलना है। नमस्कार दोस्तों, मैं साहिल दुबे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस चैनल पे। वीडियो के स्टार्टिंग में इंफॉर्मेशन दे दूं कि मीम फाई की लिस्टिंग नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को यहां पर अनाउंस हो चुकी है। जो लोग भी नहीं माइन कर रहे हैं जाकर के माइन कर लीजिएगा। इसकी लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहली चीज अगर मैं आपको बताऊं तो यहां पर देखिए डॉग्स का लॉन्च पूल में कैंपेन चल रहा है और आपके सामने कि मैंने यहां पर जो है डॉग्स के भी लॉन्च पूल में हिस्सा ले रखा है और टॉन कॉइन के भी। मेरा जो है बीएनबी लॉक रहता है, जितने भी कॉइन्स यहां पर लॉन्च पूल में आते हैं वो मुझे मिलते जाते हैं। और आप देख सकते हैं कि मेरे पास करीब जो है 548 डॉग्स कॉइन आ चुके हैं। बात करते हैं जब ये आएंगे तो इसे आपको सेल कैसे करना है। आपको अपने बाइनेंस के स्पॉट वॉलेट में यहाँ पर डॉग्स को सर्च करना है। जितने भी डॉग्स टोकन आपके पास मिले रहेंगे वो इस तरीके से आपको स्पॉट बैलेंस में शो करेंगे और जब आप क्लेम करते जाएंगे तो भी आपको शो करेंगे। जहां पर देखिए एवरेज कॉस्ट लिखा हुआ है वहां पर आ जाएगा डॉग्स यूएसडीटी, आपको पेयर मिल जाएगा जिसमें कि जा करके आप डॉग्स को सेल कर सकते हैं। यूएसडीटी के पेयर में आपको सेल करना है। अब आपको आगे मैं ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से आपको यूएसडीटी को आईएनआर में लेकर के अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है। बट उससे पहले आप ये जानिए कि सेलिंग का क्या प्रोसेस रहेगा जिससे कि आप अपने टोकन्स को, आप अपने प्रॉफिट को 10x तक बढ़ा सकते हैं। अब जरूरत पड़ने वाली है पेन और पेपर की। अब यहां पर आप देख सकते हैं मैंने जो पूरा यहां पर लिख करके आपको बताया है सेलिंग प्रोसेस। 26 ऑफ अगस्त शाम को 5:30 बजे लिस्टिंग इसकी हो जाएगी बाइनेंस एक्सचेंज पर, या फिर अगर आपके टोकन बायबिट है तो वहां पर भी सेम टाइम पर ही होगी। अब सेलिंग प्रोसेस में मैंने यहां पर देखिए 50% ऑन लिस्टिंग लिखा हुआ है। कहने का मतलब है 5:30 बजे जैसे लिस्टिंग होगी उस टाइम पर प्राइस को देख करके 50% टोकन अपने आप को सेल कर देना है। इसमें कोई भी दाग नहीं है। उसके बाद प्राइस चाहे ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, 50% टोकन आपने सेल कर लिए, आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। अब कैसे आपको मैक्सिमाइज करना है वो मैं आपको आगे समझाता हूं। उसके बाद आपको वेट करना है 3 घंटे तक। मान लीजिए 3 घंटे बाद प्राइस में जो है एक पंप हमें देखने को मिलता है। यहां पर देखिए मैंने 10% लिखा है, इसका मतलब क्या हुआ कि 3 घंटे में 10% से ज्यादा अगर पंप रहे तो उस पॉइंट पर 10% और आपको सेल कर देना है अपने होल्डिंग का। मान लीजिए आपको एक लाख टोकन मिले हुए हैं, पचास हजार आपने लिस्टिंग पर सेल कर दिए और तीन घंटे के बाद अगर पंप रहता है तो दस हजार और सेल कर दिए, आपके साठ हजार टोकन निकल चुके हैं। उसके बाद आपको वेट करना है दो दिन तक। दो दिन के बाद अगर वो टोकन में जो है पंप आता जा रहा है, उस टाइम पर आपको जो है आपके जितने भी एयरड्रॉप मिले वो उसका अस्सी परसेंट सोल्ड कर देना है। कहने का मतलब है अगर आपको एक लाख कॉइन्स मिले हुए हैं तो अस्सी हजार कॉइन्स आपको बेच देने हैं, ट्वेंटी परसेंट आपको होल्ड करना है, यानी कि बीस हजार टोकन को आपको होल्ड करना है जो आगे आने वाला ट्रेंड है उसको राइड करने के लिए। नीचे बढ़ते हैं, जब सिनेरियो चेंज होता है और टोकन में डंप आता है, मान लीजिए लिस्टिंग हुई उसके बाद टोकन में हमें डंप देखने को मिल गया, तो लिस्टिंग पर साढ़े पांच बजे आपको पचास परसेंट टोकन अपने सेल कर देने। हम एज्यूम करके चल रहे हैं कि एक लाख टोकन आपको मिले हुए हैं डॉग्स के, पचास हजार टोकन आपने सेल कर दिए। तीन घंटे बाद आपको चेक करना है अगर प्राइस में और ज्यादा गिरावट आ गई है, कहने का मतलब है दस बीस परसेंट और गिर गया है, तो जो आपने पचास हजार टोकन बेचे हुए हैं उस पचास हजार टोकन का ट्वेंटी परसेंट आपको यहां पर बाय कर लेना है। यानी कि मान लीजिए पचास हजार टोकन बेचने पर आपको प्रॉफिट मिला है करीब हंड्रेड डॉलर का, तो उस हंड्रेड डॉलर का बीस परसेंट आपको फिर से बाय कर लेना है डॉग्स को। याद रहिए मैं बोल रहा हूं अगले तीन घंटे में, यानी कि बीस डॉलर के डॉग्स आपने और बाय कर लिए, बचे आपके पास अस्सी डॉलर के डॉग्स, यानी कि चालीस हजार dogs token आपके पास बचे हुए हैं एज अ प्रॉफिट में। उसके बाद दो दिन तक आपको और वेट करना है। मान लीजिए प्राइस में और अच्छी खासी गिरावट आ गई तो उस पॉइंट पर आपको जो है दस परसेंट और बाय कर लेना है, यानी कि बीस डॉलर के डॉग्स आपको और बाय कर लेना है। आपके पास कितना प्रॉफिट बचा, सिक्सटी डॉलर का, लेकिन सिक्सटी डॉलर का ये प्रॉफिट आपने निकाल लिया, बट आपको डॉग्स कॉइन और ज्यादा मिल गए, वो भी कम प्राइस में, क्योंकि आपने तो हाई पर बेचा था और जो बेचा हुआ प्रॉफिट था उसमें से तीस परसेंट का प्रॉफिट निकाल करके और डॉग्स में आपने इन्वेस्ट कर दिया। इस डायग्राम से आपको और अच्छे समझ में आ रहा होगा कि पचास परसेंट जो आपने बेचा था उसका बीस परसेंट पहले तीन घंटे के बाद बाय कर लीजिए और दो दिन तक रुकिए, देखिए प्राइस कहां जा रहा है और डाउन आता है, उसी पचास परसेंट का जो दस परसेंट और बाय कर लीजिए। फिर मैंने नीचे क्या लिखा हुआ है, इन डॉग्स को आपको होल्ड करना है बुल रन के लिए। अब आपकी होल्डिंग भी बड़ी हो गई डॉग्स की, और मुझे ऐसा लगता है कि बुल रन आने वाला है दो हज़ार पच्चीस में, और मेरे ख्याल से यूएस के इलेक्शन के बाद प्राइस में बहुत अच्छा खासा यहाँ पर पंप आने वाला है, पूरी crypto मार्केट जो है बूम पर जाने वाली है, तो वहां पर आपको आराम से डॉग्स कॉइन में फाइव एक्स से टेन एक्स तक का प्रॉफिट मिल जाएगा। तो ये तो रही स्ट्रेटजी हमारी किस तरीके से हमें सेल करना है। अभी जो सारे मैं आपको सेलिंग प्रोसेस समझा रहा हूं उसका फैक्ट भी मैं आपको बताता हूं। अभी हम आ चुके हैं बाइनेंस के एक्सचेंज पर। ये देखिए सागा यूएसडीटी ओपन है, ये भी बाइनेंस के लॉन्च पूल में आया था। आपको अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं तो आप ये देखिए चेक कर सकते हैं सागा कब आया था, ये अप्रैल में आया हुआ था। लॉन्चिंग के बाद तो यहाँ पर देखिए टोकन में एक अच्छा खासा यहाँ पर देखिए पंप आया था। यहाँ पर मैं चार्ट को थोड़ा बड़ा कर दे रहा हूँ, सेवन पॉइंट एट डॉलर तक ये गया था, लेकिन अभी जो है करीब ये डेढ़ डॉलर के आसपास चल रहा है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर लॉन्चिंग के बाद प्राइस में जो गिरावट आ गई, यही रीजन है कि मैं आपको बोल रहा हूं कि लिस्टिंग के टाइम पर पचास परसेंट।
टोकन आपको बेच देना है। और उसके बाद देखिए जैसे जैसे प्राइस में गिरावट आती जाए वैसे वैसे हर पॉइंट पर आपको बाय करते जाना है। जिससे हुआ क्या कि सागा मैंने देखिए यहाँ पर सेल कर दिया, बट अभी अगर आप देखेंगे तो जितने मुझे एयर ड्रॉप मिले तो उससे बड़ी मेरी होल्डिंग हो चुकी है। और मुझे पता है कि आने वाले टाइम में ये एक बड़ा टोकन हो सकता है, क्योंकि बाइनेंस लॉन्च पूल के टोकन अच्छा परफॉर्म करते हैं और मार्केट भी काफी अच्छा होने वाला है, ऐसा मुझे लगता है। अब एक और सिनेरियो हम देख लेते हैं। ये टोकन है ईथफाई, ये भी देखिए बाइनेंस के लॉन्च पूल में आया था, ये मार्च के महीने में आया था। इसे अगर हम देखें तो हमने जो अपने 50% टोकन्स को यहाँ पर सेल कर दिया जब इसकी लिस्टिंग हुई थी। तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पर हमने बेच दिया, लेकिन हम जब यहाँ पर रुके थोड़ा देर तक तो हम देख रहे हैं कि प्राइस जो थोड़ा और ऊपर चला गया। तो जैसा कि मैंने आपको समझाया था कि आपने अपने 10% टोकन और बेच दिए, फिर हम यहाँ पर दो दिन रुके, फिर हम देख रहे हैं तो प्राइस जो है लिस्टिंग के टाइम पर जो तीन डॉलर चल रहा था वो जो करीब जो आठ डॉलर के आसपास चला गया, बीस परसेंट हमने और निकाल दिए। अब हुआ क्या कि बीस परसेंट टोकन जो हमारे बच गए तो उससे हमने होल्ड कर लिया। अब उसके बाद प्राइस अगर देखिए नीचे भी आ रहा है तो हमने तो ऑलरेडी अपना प्रॉफिट बुक कर लिया है, तो नीचे हम इसे आने देंगे। और ईथफाई क्या है, ये इथीरियम का रीस्टेकिंग प्रोटोकॉल है, तो मुझे पता है कि इथीरियम का स्पॉट ईटीएफ वगैरह अप्रूव हो जाएगा और इथीरियम में जब पंप आएगा तो इसमें भी अच्छा पंप आ सकता है, तो यहाँ से हमें प्रॉफिट मिल जाएगा। अब सेम चीज देखिए नॉट कॉइन के साथ भी है, ये भी देखिए यहाँ पर टॉन इकोसिस्टम का एक प्रोजेक्ट है। लिस्टिंग पर हमने देखिए इसे बेचा, पचास परसेंट टोकन बेच करके अपना प्रॉफिट निकाल लिया। उसके बाद देखिए थोड़ा नीचे आया, नीचे आया हमने और बाय कर लिया, लेकिन उसके बाद देखिए कितना अच्छा पंप आया, तो यहाँ पर हम इसे और बेच देते हैं। तो कहने का मतलब है कुल मिला जुला करके हमने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। उसके बाद अगर प्राइस देखिए नीचे भी आ रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम अगर चाहें तो और बाय कर सकते हैं और बुल रन का वेट कर सकते हैं। तो यही स्ट्रेटेजी देखिए मैंने आपको इस सेलिंग प्रोसेस में बताई है कि इसी तरीके से आपको जो है जब लिस्टिंग होगी तो आपको सेल करके चलना है। ये तरीका अगर पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर बनता है और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। बट कॉइन की लिस्टिंग हो गई, हमने सेल कर दिया यूएसडीटी में, लेकिन अब आईएनआर में विड्रॉल कैसे ले उसके लिए भी समझ लीजिए आप। जब आप कॉइन को यूएसडीटी के पेयर में बेच देते हैं तो यूएसडीटी का बैलेंस आपको ऐसे शो करेगा। उसके बाद आपको ऊपर देखिए फंडिंग वॉलेट लिखा हुआ उस पर जाना है, नीचे आपको दिख रहा है पी टू पी, इस पर क्लिक करना है। पी टू पी के डैशबोर्ड में यहाँ पर आपको सेल के ऑप्शन पर जाना है। अब यहाँ पर भी ऐसे ही किसी को भी बेच नहीं देना है। ऊपर देखिए पेमेंट का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर आपको यूपीआई में अगर पैसा लेना है तो यूपीआई सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद अमाउंट के सेक्शन में जाकर के जितना आपको सेल करना है उसे आप टाइप कर दीजिए। मान लीजिए मैं पांच हजार लेकर के चल रहा हूं, तो जितने भी यहाँ पर देखिए बायर्स रहेंगे यूएसडीटी के, जो कि पांच हजार के रेंज में यहाँ पर बाय करना चाहते हैं, उनकी लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद आपको क्या देखना है, एक येलो टिक देखना है। उसके बाद देखना है कितने ट्रेड इन्होंने देखिए एग्जीक्यूट किए हैं। ये वाला जो यहाँ पर देखिए सेलर है उसने सात हजार से ज्यादा ट्रेड्स को एग्जीक्यूट किया और 97.80% का यहाँ पर इसका जो है कंप्लीशन रेशियो, इसका मतलब कि एक अच्छा यहाँ पर बायर है या सेलर है। बट यहाँ पर देखिए रिस्ट्रिक्टेड लिखा हुआ है तो इसे हमें यहाँ पर सेल नहीं करना है। नीचे आते हैं, तीन सौ पैंसठ ट्रेड इन्होंने किया है, 99.5 पॉइंट का यहाँ पर रेशियो है। बट ट्रेड्स थोड़े इन्होंने कम किए तो इन्हें हम नहीं सेल करेंगे। इसी तरीके से आपको देखना है कि एक हज़ार से ज्यादा इन्होंने ट्रेड किए हों और 98 परसेंट से ज्यादा जो कंप्लीशन रेशियो हो और येलो टिक हो, उसी सेलर को आपको यूएसडीटी सेल करने हैं। अपना यूपीआई आईडी दीजिएगा, वो आपको पैसे भेजेंगे और आप यहाँ जो रिलीज कर सकते हैं अपने यूएसडीटी को। बट यहाँ पर ज्यादा स्कैम हो रहा है, इसीलिए मैंने आपको बहुत सारी चीजें जो ओपन करके बताई हैं। हालांकि आप पी टू पी पर जो है पूरा ट्यूटोरियल देख सकते हैं crypto sahil चैनल पर। बट डॉग्स का एयरड्रॉप जिन लोगों से भी मिस हो गया उन्हें मैं बताना चाहूंगा कि मीम फाई जो है नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को यहाँ पर लिस्ट होने वाला है। इनकी देखिए ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी आ चुकी है, जो कि मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर बता दिया था। अब देखिए मीम फाई के बारे में मैंने आपसे दो महीने पहले से बताया अपने टेलीग्राम चैनल पर। यही रीजन है कि मैं आपको बोलता हूं कि टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन करना बहुत जरूरी है। जो चीजें मैं यूट्यूब पर नहीं बता पाता हूं वो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट करके बता देता हूं। टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, उस पर क्लिक करिएगा। यहाँ देखिए पिन कॉमेंट में जब आप जाते हैं तो आपको देखिए नौ एयर ड्रॉप की लिंक मिल जाएगी, उसी में से एक जो है मीम फाई की भी लिंक मैंने दी हुई है, तो जरूर से जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा। ये वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो लाइक जरूर करिएगा। मैं कोई भी financial advisor नहीं हूं, जो सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूं मेरे खुद के आइडियाज, मेरे खुद के प्लान रहते हैं। कहीं पर भी इन्वेस्ट करने से पहले अपनी खुद की रिसर्च जरूर करिएगा। ऐसी और videos देखने के लिए crypto sahil चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। मिलता हूं नए वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।